नमस्कार स्वागत है आपका आप देख रहे हैं दानियूस और मैरानी गुपता आपके साथ अयोध्या रेप कांट से जुड़ी हुई इस वक्त की बड़ी अपडेट सामने आ रही है आपको बता दे दरसल समाजवादी पार्टी की नेता अब इस पूरे प्रकरण में गलत बयानबाजी करते हुए नजर आ रहे हैं और कहीं न कहीं लोगों को बाटने का काम कर रहे हैं दरसल यहां पर जो में आरोपी है वो शुरू से मोहित खान बताया जुआ रहा है जो की समाजवादी पार्टी के नेता अखलेश यादव और अवधेश प्रसाथ का का काफी ज राजू से था और राजू एक हिंदू है कहीं न कहीं यहां पर जो सरकार है योगी सरकार वो मामले की गंभीरता को देख रही है जल्द से जल्द पीडिता को न्याइद लाने के लिए काम कर रही है लेकिन दूसरी और समाजवादी पार्टी जो है लगातार इसका राशनि होने सोशल मीडिया पर ये जूट परोसा फौरन आयोध्या की पुलस ने उनके जूट का भांडा फोर्ट दिया और ये बताया कि राजू हिंदू नहीं है बलकि उसका नाम राजू खान है और यहां पर दो लोगों के खलाफ F.I.R. दर्श की गई है राजू खान और इसी के बावजूद आईपी सिंग जो कि समाचवादी पाटी के नेता हैं वो धडलने से जूट फैलाते हुए नसर आ रहे हैं वहीं दूसरी ओर आपको बता दे कि आच्यारे परमहंस महराश ने भी अखिलेश यादों के खलाफ जम कर हमला बोला है सिदे तोर पर आयोध्या में जिस तरीके से जगहन कांड को अंजाम दिया गया है इसके खलाफ उनका घुसा फूट पड़ा है और उनका कहना है कि आज समाचवादी पाटी इस मामले को ले करके राशनीती कर रही है लेकिन यहीं चीज़े अगर उनहीं के घर में हुई होती तो क्या वो इस तरीके की ब राजू का उस लड़की से लव एफर्ट था राजू हिंदू है बेकरी में काम करता था जबरदस्ती बीज़पी नेताओं ने बेकरी मालेक 72 वर्ष के वेक्ति को इस मामले में मुस्लिम होने के नाते घसीर दिया आज जूठे मन गढ़ंत मामले में योगी सरकार राशनीत कर रही है माननीय उच्चे नयाला इसका संग्याल ले और लड़की की सुरक्षा बढ़ाई जाए उसे एमस में शिफ्ट किया जाए लेकिन वहीं दूसरी ओर जैसे ही यह पोस्ट किया जाता है आईपी सिंग की ओर से आयूध्या पुलिस ततकाल उनके इस पोस्ट को लेकर करके रप्लाई करती हो और यहां पर यह बताती है कि कैसे दो नामजत आरोपी है मोहित खान और राज्यू खान उन्हें गिरफतार कर लिया गया है हिरासत में भेजा गया है और बखादा जितने भी साइंटिफिक एविडेंस हैं उन्हें कलेक्ट किया जा रहा है यानि कि पौरण यहां पर आयोध्या पुलस ने उनके जूट का भंडा फोड कर दिया है ऐसे में आपको बता दे कि कल देखने को मिला था कि बीजूपी की एक प्रतिनिधी मंडल ने भी पीडिता के फैमिली से मुलाखात की थी और बखादा इस पूरे मामले में खारवाई का आश जो घर्टना हुई यह यह बहुत दर्दनाग घर्टना है इसमें में आरोपी कौन था कितने लोग थे अभी भी कोई धमकी वगएर आप लोग को मिल रही है अब भदर्षा आप दे रहा हैं अच्छा कोन बदर्षा के लोग वह तके लोग है अगे उनिक तर्के परिवार क पूलिस को बता दिया आप ने बते हैं तो क्या आप क्या चाहती हो आप करवाई होनी चाहिए नहीं जाए कल बुल्डोजर की कारवाई हुई माता जी उससे आप कितना संतुस्थ हैं आप संतुसे और भी कुछ होना चीज़ा घार है उनका तमाम संपत्ति है उस्पन करवाई होने दूसरी और 12 वर्षिय नाबाली के साथ रेप के मुख्यारोपी मुईत खान पर अचार्य परम्हंस महराज का गुबार भी फूट पड़ा है उन्होंने सपा प्रमुख अखिले करने की घटना हुई है ऐसी सजा होनी चाहिए कि दुबारा लोगों को जो है डर पैदा हो जाना चाहिए वीडियो बना रहा है वीडियो जो है मुईत दिन खान के मुबाईल से बरामद हुई है इससे बड़ा प्रूप क्या हो सकता है अखिले स्यादों को अब मैं क्या हुई है और यह रामनगरी को कलंकित करने की घटना हुई है एक नावालिक बच्ची जिसकी महाजुमर बारा साल है ऐसी बेटी के साथ में ऐसी हैवानियत ऐसी दरिंदगी कि जो सुन रहा है वो सहम जा रहा है इसलिए पेडित परिवार को जितना अधिक हो सके लोग अधिक सधिक आर्थिक सहयोग करें और उस अपराधिक को जितना अधिक उसकी सारी संपत्ति जब्त कर दी जाए ऐसी सजा होनी चाहिए कि दुबारा लोगों को जो है डर पैदा हो जाना चाहिए यह सारी हैवानियत भी जो है इससे मैं मुझे लगता है कि हैवानियत भी सरमसार होगी बहुत दुख है पूरी रामनगरी में बहुत सोख है इसको ले करके और यहां जो सपा का सांसद है उसका जिगरी यार रहा हो मोईदीन खान समाजबादी कांग्रेस पार्टी खामोस क्योंकि अपराद करने वाला अपराधी की यह लोग मजहब देख रहे हैं यह लोग धर्म और मजहब को देख करके बोलते हैं तो बहुत दुख है आसा है कि पीडिता को न्याय मिलेगा और एक सबक मिलेगा अपराधियों को कि जो इस तरह की घ दो भूतें साबित होते हैं तो इसमें सामी सरकारी अधिकारियों को भी नहीं बक्ता जाओं देखिए यह जो घटना हुई है मोईदीन खान लगभग 65 साल उमर है उसकी लड़की जो है हिंदू लड़की है अतपिछडा समाज की गरीब की लड़की है उसके बाप भी नही हैं वह मोईदीन खान बलातकार कर रहा है मुझ में कपड़ा ठूसा हुआ है लड़की छट पटा रही है और उसका जो है सहयोगी दूसरा वो वीडियो बना रहा है वीडियो जो है मोईदीन खान के मुबाइल से बरामद हुई है इससे बड़ा प्रूप क्या हो सकता है अगर उनकी बेटी होती है अगर दस साल बारा साल किया और उसके साल कोई पैस साल का मुल्ला ऐसा किया होता तो सायद आज अखिले से आदव ऐसा न बोलते समाजबादी पार्टी के लोग जो इस तरह की बात कर रहे हैं जरा अब ही सरम कर लो अगर तुम्हारे घर की बहन इस तरह की होती है उसके साथ ऐसा हुआ होता तो आज तुम छाती पीटते होते अरे राजनीती को कुछ समय के लिए किनारे कर दो और मानावता को देख लो एक बच्ची के साथ जो हैवानियत हुई है जरा थोड़ा सा सरम करो मैं कहता हूँ कोई भी हो चाहिंदू, मुसलि ने की जो है तो उनके लेक्चर हो रहा है कहीं न कहीं से उस अपराधी के प्रति हमदर्दी छलक रही है अरे इससे बड़ा पुरूप क्या हो सकता है कि वह पीडिता जो है प्रेगनेंट है वह जो है तो बारा साल की बच्ची जो है तो वह खुद बयान दे रही है और वह वीडियो बना है वह अपराधी जो है मोईद खान के मॉबाइल से बरामत हुआ इससे बड़ा और कोई क्या पुरूप हो सकता है थोड़ा तो सरम करो भाई सपाईयों जरासा इंडिया गठ बंधन वालो सरम करो यह चुलू भर पानी में डूब के मरो अगर तुमारी बहन यँ को तुमारे घर में किसी दस साल बारा साल की बच्ची के साथ ऐसा अगर कोई किया होता तो यही भासा होती तुमारी अरे क्या कहें तुमने इंसानित जो है खतम कर दिया है तुमने जो है राजनीती के लिए सब कुछ ताक पर रख दिया है अरे तुम नवाज पढ़ो कौन तुम्हे मना कर रहा है तुम चादर चड़ाओ कौन मना कर रहा है लेकिन कम से कम अपराधी का तुम जो है देख रहें कि अपराध करने वाला मुसल्मान है इसलिए उसके भाग ने आरोपी की संपत्ति की पैमाईश की थी खाद इस रक्षा उपायुक्त ने बेकरी को सील भी कर दिया है और बेकरी का लाइसंस भी रद कर दिया है वाई पीडित परीजन को धमकाने के आरोप में भी एफ आयार दर्श कर ली गई है सीम योगी आदितनात ने भी इस मुद्दे को विधान सभा में उठाने के बाद पीडित परीजन के साथ मुलाखात भी की थी यानि की एक के बाद इस आयोध्या रेप मामले को लेकर के आक्शन देखने को मिल रहे हैं और बकादा योगी सरकार जो है इस मामले में आक्शन ले रही है और कहीं न कहीं य चखर ने अपराद को अंजाम दिया गया बलकि पहले उसका अर्षलील वीडियो भी बनाया गया जिसके बाद उसके साथ एक बार नहीं बलकि कई बार इस अपराद को अंजाम दिया गया हाला कि नावाली के साथ दुशकर्म का खुलासा तब हुआ जब नावाली पीडिता गर्भवती हो गई ओरूप है कि लगबख धाई महीने पहले नावाली के बीडिता खेत में मजदूरी करके लोट रही थी तब ही नौकर राजु ने पीडिता से कहा कि बेकरी मालिक मोहित खान ने उसे मिलने के लिए बुलाया है जिसके बाद मोहित ने पीडिता के साथ अपराध को अंजाम दिया जिसके बाद नौकर राजु ने भी नावालिक के साथ दुश कर्म किया पुलिस ने जाज के बाद दोनों आरोपी मोहित खान और नौकर राजु खान को गिरफतार कर लिया है फिलाल इस मामले में जमकर राशनिती भी देखने को मिल रही है जहां योगी सरकार इस बात को लेकर के प्रतिबंद है कि पीडिता को न्याय मिले तो वहीं दूसरी ओर सम कई लोगों का गुस्ता भी फूट पड़ा है और उनका कहना है कि समाजवादी पार्टी जो है वो ऐसे जगह से आते हैं जहां पर नेता यह कहा करते थे कि लड़के हैं गलतिया हो जाती है और यह आज नयाय की बात करते हैं फलाल अस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्यार है हमारे कॉमेंट सेक्शन में सरूर बताएं धन्यवाद